Welcome all of you in this video of groups and rings math. हम कर रहे हैं इस मैथ का चैप्टर नंबर फर्स्ट यहाँ पर Groups And Subgroups. आज की इस वीडियो में Exercise 1.3 के बेसिक को स्टार्ट करते हुए कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम को यहाँ पर हम समझेंगे, जो कि अपने पास बेस्ड रहेंगे यहाँ पर complexes and subgroup of a group पर। अब सबसे पहले हम यही समझते हैं कि ग्रुप के लिए अपने पास कॉम्प्लेक्स और सब ग्रुप हम किसे कहेंगे। तो लेट कर लेते हैं इनको समझने के लिए। एक group G with respect to binary operation multiplication या फिर मैं जर्नल यहाँ पर स्टार ले लेता हूँ। तो इस ग्रुप जी के अपने पास एलिमेंट कुछ इस तरीके से इस ग्रुप जी में one negative one iota negative iota, ठीक है। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर एक सबसेट बना लिया, मतलब कि जो इस ग्रुप के अंदर एलिमेंट हैं इसी के कुछ एलिमेंट लेते हुए इस ग्रुप का सबसेट मैंने बना दिया यहाँ पर, जिसको कि लेट कर लिया एच के साथ। तो कुछ एलिमेंट मैंने ले लिए यहाँ से, दो एलिमेंट ले लिए, जैसे कि वन नेगेटिव वन। तो इसको मैं क्या बोलूंगा, non empty subset H of a group G, और इसी को हम कहते हैं is called complex of group G, of group G. जैसा कि आप यहाँ से डेफिनेशन से समझ पाएंगे अच्छे तरीके से। Any non empty subset H of group G is called complex of group G, ठीक है। अब हम समझते हैं यहाँ पर सब ग्रुप क्या होगा। अब देखिए, जो ही आप देख पा रहे होंगे एच नॉन एम्प्टी सबसेट है जी का, अगर ये हम ये शो कर दें कि एक ग्रुप की तरह एक्ट करता है with respect to same binary operation जो कि अपने पास ग्रुप जी पर अप्लाई किया गया था, यदि ये अपने पास यहाँ पर जो एच एज ए सबसेट है नॉन एम्प्टी ग्रुप जी का, ये अपने पास ग्रुप हो जाता है इन एलिमेंट के साथ with respect to same binary operation of a group G, तो इसको हम बोलेंगे अब subgroup of group G. जैसे कि आप डेफिनेशन से इसको और भी क्लियरली अब समझ पाएंगे। Let G be a group with respect to binary operation star. एक जी अपने पास ग्रुप है with respect to binary operation star and H be a subset, और एच हमने एक सिलेक्ट कर लिया यहाँ पर सबसेट है जिसको कि हम कॉम्प्लेक्स भी कह देते हैं ग्रुप जी का, such that H is also a group with respect to same binary operation star. यदि अपने पास वो सबसेट एच जिसको कि हम कॉम्प्लेक्स भी बोल देते हैं ग्रुप जी का, यदि वो ग्रुप बनता है अपने पास उसी सेम बाइनरी ऑपरेशन स्टार पर जिसके रिस्पेक्ट में हमने ग्रुप जी ले रखा है यहाँ पर, तो उस एच को हम बोलेंगे यहाँ पर ये अपने पास सब ग्रुप है ग्रुप जी का, ठीक है। अब आप इसको क्लियरली समझ पाए होंगे यहाँ से। कुछ एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। देखो ये एग्जाम्पल तो हमने देख लिया यहाँ पर, एग्जाम्पल नंबर सेकंड, ये तो आप समझ गए होंगे। अब देखो ऊपर क्या है, the set of all even integers is a subgroup. एक सेट है सभी इवन इंटीजर्स का जिसको कि हम सब ग्रुप बोल रहे हैं यहाँ पर सेट ऑफ इंटीजर्स के लिए विद रिस्पेक्ट टू एडिशन। देखिए इसको आप समझ पाएंगे अच्छे तरीके से। अपने पास एक ग्रुप है यहाँ पर सेट ऑफ इंटीजर्स का विद रिस्पेक्ट टू एडिशन, ठीक है। अब हमने एक सबसेट बना लिया किसका, इवन इंटीजर्स का, इस ग्रुप के एलिमेंट को लेते हुए। जैसे कि कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं, negative four, negative two, zero, two, four, six, इस तरीके से एलिमेंट्स है अपने पास इस सबसेट में, जिसको कि हमने ग्रुप ऑफ इंटीजर्स से बनाया है। अब देखो ये अपने पास इसको हम क्या बोलेंगे, ये इसको हम बोलेंगे complex of a group of integer. यदि हम ये चेक कर दें कि ये जो सबसेट बना है इसके अंदर जो एलिमेंट हैं ये सभी अपने पास एक ग्रुप की कंडीशन को भी होल्ड करते हैं, मतलब कि चार प्रॉपर्टीज को यदि ये सेटिस्फाई करता है, closure property, associative law, existence of identity, existence of inverse element, तो हम कहेंगे कि ये अपने पास एज ए ग्रुप की तरह एक्ट करता है complex with respect to binary operation addition, जो कि अपने पास इंटीजर्स के ग्रुप का बाइनरी ऑपरेशन था। तो हम बोलेंगे कि ये अपने पास यहाँ पर एज ए सब ग्रुप है किसका, इस इंटीजर के ग्रुप का with respect to binary operation addition यहाँ पर। ठीक है, अब आप इसको अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। इसी तरीके से आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि कॉम्प्लेक्स नंबर के अकॉर्डिंग अपने पास इंटीजर भी आते हैं, रैशनल नंबर भी आते हैं, रियल नंबर भी आते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये अपने पास सबसेट है यहाँ पर किसके, कॉम्प्लेक्स नंबर्स के। ठीक है, अगर कॉम्प्लेक्स नंबर अपने पास एज ए ग्रुप बनता है एडिशन, और ये अपने पास उसी एडिशन के रिस्पेक्ट में यदि ग्रुप बनता है, तो इन सभी को हम क्या बोलेंगे, क्योंकि ये सबसेट हैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स के, तो इनको हम बोलेंगे subgroup of a group of a complex number with respect to addition. समझ पाए होंगे आप। अब जैसे जैसे हम एग्जाम्पल्स करेंगे और theorems करेंगे वैसे वैसे सब कुछ क्लियर आउट होता चला जाएगा। एक नोट दिया गया है यहाँ पर, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, G and identity element are trivial और improper subgroup of group G, any subgroup other than G and identity element is proper subgroup of G. देखिए ट्राइवल और improper subgroup ऑफ जी क्या होता है, ये देखिए आप। जैसे कि अपने पास एक ग्रुप है जी, ठीक है, इसके अंतर्गत जैसे कि मैं वैसे ले रहा हूँ यहाँ पर one negative one iota negative iota, ये अपने पास एक ग्रुप है जी विद रिस्पेक्ट टू, मैंने मान लिया इसको मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। अब आइडेंटिटी एलिमेंट मैंने मान लिया इस केस में वन है अपने पास, आइडेंटिटी एलिमेंट वन ही होगा, ठीक है। यदि मैंने एक सबसेट बना दिया यहाँ पर एच, इसके अंतर्गत केवल एक ही एलिमेंट मैंने ले लिया क्योंकि नॉन एम्प्टी होना चाहिए, कोई ना कोई एलिमेंट होना चाहिए, तो मैंने वन एलिमेंट ले लिया यहाँ से, केवल वन, मान लो कि वन ही मैंने एलिमेंट ले लिया यहाँ से ग्रुप जी से, तो ये एच अपने पास क्या है यहाँ पर एज ए सबसेट है। यदि मैं इसको चेक करता हूँ with respect to same binary operation तो ये अपने पास ग्रुप भी बनेगा। तो इस तरीके से इसको हम कहेंगे ये अपने पास सब ग्रुप है जी ग्रुप का, बट इसमें जो एलिमेंट लिया गया है ये अपने पास एज ए आइडेंटिटी एलिमेंट है ग्रुप जी का, तो इसको हम कहेंगे यहाँ पर improper subgroup. Identity element के रिस्पेक्ट में जो अपने पास सब ग्रुप बनता है उसको हम कहते हैं improper subgroup है। और यदि मैंने लेट कर लिया एक ऐसा सबसेट है, केवल दो ही कंडीशन होती हैं, एक तो अपने पास आइडेंटिटी एलिमेंट के रिस्पेक्ट में होता है जो सब ग्रुप, उसको हम improper subgroup बोलते हैं, या फिर ऐसा हमने सबसेट बना लिया इस ग्रुप से जिसके अंतर्गत हमने सारे ही एलिमेंट कॉपी कर लिए, मतलब कि सेम एलिमेंट ले लिए बिल्कुल जो जी में थे, ठीक है, तो इसको भी हम बोलेंगे यहाँ पर improper subgroup, क्योंकि ये ग्रुप है इन एलिमेंट के साथ, तो ये भी अपने पास ग्रुप होगा with respect to same binary operation. अब ये यहाँ पर ग्रुप बन रहा है तो इसको हम बोलेंगे subgroup of G, but element same होने की वजह से इसको हम बोलेंगे यहाँ पर improper subgroup और इसको भी बोलेंगे improper subgroup. तो केवल इतना यहाँ पर लिखा गया है, यदि अपने पास कोई सबसेट जी के सभी एलिमेंट लेते हुए हम बनाते हैं और वो ग्रुप सेटिस्फाई हो जाता है, और आइडेंटिटी एलिमेंट लेते हुए सबसेट बनाते हैं और वो भी ग्रुप सेटिस्फाई हो जाता है, तो इन दोनों को हम improper subgroup बोलेंगे जी ग्रुप का, ठीक है, या फिर trivial subgroup of G बोलेंगे यहाँ पर। और इनके अलावा जो भी अपने पास ये सिंपल हमने समझा कि सब ग्रुप क्या होता है, इनको हम प्रॉपर बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब हम theorems को समझना स्टार्ट करते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये थ्योरम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए क्या कहती है, प्रूव that first part है the identity element of a subgroup is same that of a group. आपको अच्छे तरीके से पता है आइडेंटिटी एलिमेंट अपने पास एक ग्रुप के सभी एलिमेंट का सेम ही होता है, बट यहाँ पर बात कुछ इस तरीके से की गई है कि हमने लेट कर लिया एक ग्रुप है अपने पास जी और इसके लिए सब ग्रुप हमने ले लिया एच यहाँ पर। तो इन दोनों में जैसे कि हमने देखो अभी स्टार्ट करता हूँ मैं प्रॉपर वे में इसको लिखता हूँ यहाँ पर प्रूफ को, ठीक है। तो प्रॉपर वे में लिखना स्टार्ट करता हूँ यहाँ पर इसको मैं। इन दोनों में जो एलिमेंट हैं अपने पास उनका आइडेंटिटी एलिमेंट सेम होगा, ऐसा मैं यहाँ पर प्रूफ करना है इसमें। तो लेट कर लिया मैंने, let E one and E two are two identity element of subgroup H and group G. हमने लेट कर लिया कि जो सब ग्रुप में अपने पास एलिमेंट हैं उनका आइडेंटिटी एलिमेंट तो अपने पास ई वन है, और जो ग्रुप में एलिमेंट हैं इनके लिए जो आइडेंटिटी एलिमेंट है ये अपने पास ई टू है यहाँ पर, ठीक है। अब एक एलिमेंट हम यहाँ पर लेट कर लेते हैं, let A be any element of subgroup H, ये हमारे पास सब ग्रुप एच से बिलोंग करता है, एक एलिमेंट हमने ले लिया, ठीक है। क्योंकि ये ई वन सब ग्रुप के लिए आइडेंटिटी एलिमेंट का काम कर रहा है, यदि ए के साथ इसको ऑपरेट करवाएँगे यहाँ पर ए इंटू में आइडेंटिटी एलिमेंट, तो अपने पास किसके इक्वल आएगा, ये ए के ही इक्वल आएगा, या फिर हम कुछ इस तरीके से करवा सकते हैं, ठीक है। तो इसको हमने लेट कर लिया यहाँ पर इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब देखिए जो ये सब ग्रुप है एच, ठीक है, एच अपने पास एक तरीके से होता है क्या है, सबसेट ही होता है जी का, ठीक है। अगर ये ग्रुप की कंडीशन सेटिस्फाई करता है तो इसको हम सब ग्रुप बोल देते हैं, ठीक है। तो जो एलिमेंट इसके अंदर हमने ले रखे हैं, क्योंकि ये जी से ही हमने एलिमेंट लिए हैं, तो जो एलिमेंट हमने ए इसमें लेट किया एच में वो जी में भी होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हम लिख देंगे H is subset of group G, so जो हमने ये एलिमेंट ए लिया है also belong to group G, इस तरीके से हम लिख देंगे यहाँ पर। एलिमेंट हमने ग्रुप जी के लिए क्या लिया था, ई टू लिया था, तो ए इंटू में ई टू करेंगे तो ये हो जाएगा अपने पास A equal to E two into में ए करेंगे तो भी यही आएगा अपने पास। इसको लेट कर लिया हमने इक्वेशन नंबर सेकंड यहाँ पर। From equation number first and second result अपने पास क्या आता है यहाँ पर, चाहे हम इस तरीके से कंपेयर करें इनको या फिर इस तरीके से कंपेयर करें, ठीक है। तो रिजल्ट अपने पास एक ही आएगा, ए इंटू में E one equal to A into में ई टू। अप्लाइंग यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं, applying left cancellation law. Left cancellation law के अंतर्गत आपको पता है ये दोनों टर्म कैंसिल आउट हो जाएंगी, तो ये अपने पास हो जाएगा identity element E one equal to identity element E two. तो इससे हमें ये पता चलता है, यहाँ पर हमने ये ऑब्जर्व कर लिया इस थ्योरम से कि जो आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, जो एलिमेंट अपने पास ग्रुप एच में है उसी का ग्रुप जी में भी सेम होगा, मतलब कि इन दोनों के लिए ही, सब ग्रुप के लिए भी और ग्रुप के लिए भी आइडेंटिटी एलिमेंट अपने पास सेम रहेगा, एक ही आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, ठीक है, एलिमेंट का। अब नेक्स्ट यहाँ पर इनवर्स के लिए बात की गई है, तो इनवर्स के लिए भी प्रूफ कर देते हैं। तो देखिए ये थ्योरम कहती है कि हमें प्रूफ करना है the inverse of any element of a subgroup, किसी भी एलिमेंट का इनवर्स एक सब ग्रुप में is the same as the inverse of element in the group. उसी एलिमेंट का, क्योंकि वो सब ग्रुप मतलब कि एच में कोई एलिमेंट है तो वो जी में भी होगा वही एलिमेंट, क्योंकि एच तो जी का सबसेट है। तो इस एलिमेंट का हम देखेंगे कि एच में इनवर्स क्या आता है और एक बार देखेंगे कि जी में इनवर्स क्या आता है, तो जो इनवर्स होगा वो सेम होगा दोनों ही केस में। जो एच में इनवर्स आया है वही इस एलिमेंट का जी में भी आएगा, ठीक है। तो ऐसा हमें प्रूफ करना है, तो स्टार्ट करते हैं, इसको लिखेंगे प्रॉपर वे में। यहाँ पर हमने ये तो चेक कर लिया कि किसी भी एलिमेंट का आइडेंटिटी एलिमेंट चाहे सब ग्रुप में हो या फिर ग्रुप में हो, वो एक ही होता है। तो सबसे पहले तो यही बात हम यहाँ पर लिख देते हैं, लेट आइडेंटिटी एलिमेंट हमने ई लेट कर लिया, be the identity element of subgroup H and group G. Subgroup और ग्रुप जी के सभी एलिमेंट का आइडेंटिटी एलिमेंट एक ही होगा अपने पास, यूनिक आइडेंटिटी एलिमेंट होगा दोनों के केस में, ठीक है। अब हम लेट कर लेते हैं इनवर्स एलिमेंट यहाँ पर। तो एक इनवर्स एलिमेंट के लिए एक सबसे पहले एक एलिमेंट यहाँ पर लेट कर लेते हैं, let A be any element, जिसका कि हम इनवर्स एलिमेंट यहाँ पर चेक करेंगे ऑफ सब ग्रुप एच। ए हमने एक एलिमेंट ले लिया सब ग्रुप एच से यहाँ पर, ठीक है, जो बिलोंग करता है सब ग्रुप एच में। अब ए क्योंकि सब ग्रुप एच का एलिमेंट है और एच यहाँ पर सबसेट है ग्रुप जी का, तो एक तरीके से ये इसमें भी है और इसमें भी है। तो आल्सो हम लिख देते हैं also from also from, ये अपने पास जी से भी बिलोंग करता है यहाँ पर, ठीक है। अब सपोज कर लेते हैं यहाँ पर इनके लिए अलग अलग इनवर्स है, फिर हम दिखा देंगे कि इनवर्स अपने पास सेम ही होगा यहाँ पर। Suppose B is the inverse element of A, A जो एलिमेंट हमने लिया है सब ग्रुप से, इसके लिए हमने इनवर्स यहाँ पर लेट कर लिया बी इन एच, ठीक है, इन एच मतलब कि सब ग्रुप के लिए। सेकेंडली यहाँ पर लिख देते हैं and C is the inverse of element A in group. अब ग्रुप जी के लिए हमने ले लिया, ये एलिमेंट तो सेम ही है बट ग्रुप जी में भी है और वो सब ग्रुप में भी है। तो सब ग्रुप के केस में हमने इसका इनवर्स यहाँ पर लेट कर लिया बी है और ग्रुप के केस में हमने लेट कर लिया सी है। अब हम ये दिखा देंगे कि बी अपने पास सी के इक्वल है यहाँ पर। It means इसका जो एलिमेंट का इनवर्स होगा वो ग्रुप में और सब ग्रुप में सेम ही होगा अपने पास। जो सबसे पहले यहाँ पर लिख देता हूँ मैं फोर, हम यहाँ पर चेक कर रहे हैं सब ग्रुप अच्छा। अब इनवर्स एलिमेंट की कंडीशन तो आपको पता ही है कि ए जो हमने एलिमेंट लिया है और जो इसका इनवर्स हमने ये बी लिया है, यदि इसकी ऑपरेट करवाएँगे इसके साथ तो किसके इक्वल आएगा, आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल आएगा, या फिर हम कुछ इस तरीके से कर दें तो भी आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल आएगा। इसको लेट कर लेते हैं यहाँ से इक्वेशन नंबर फर्स्ट फोर। अब लेते हैं ग्रुप जी के लिए इस कंडीशन को, तो ये हो जाएगा, देखो इसके लिए ए एलिमेंट है और सी हमने इस ए का इनवर्स लेट कर रखा है, तो इक्वल टू आइडेंटिटी एलिमेंट आएगा, या फिर हम कुछ इस तरीके से कर दें इसको, ठीक है। Equation number second, from equation number first and equation number second, ये अपने पास यहाँ पर हो जाएगा A B equal to A C, कुछ इस तरीके से, इस तरीके से ले लें आप इन दोनों को या फिर इन दोनों को ले सकते हैं, ठीक है। तो कंपेयर करेंगे तो इस तरीके से आएँगी वैल्यूज। अब लिख देंगे यहाँ पर according to left cancellation law, A से ए कैंसिल आउट हो जाएगा और बी इक्वल टू आ जाएगा सी के। बी हमने लेट किया था इनवर्स से किसके लिए, ए एलिमेंट के लिए जो कि बिलोंग करता है सब ग्रुप से, और वही एलिमेंट जब ग्रुप से बिलोंग करता है तो इसके लिए हमने इनवर्स लिया था सी। अब एक ही एलिमेंट के लिए हमने दो इनवर्स लिए थे, बट वो दोनों इनवर्स यहाँ पर सेम से हो जाते हैं कि इक्वल हैं एक दूसरे के। तो हमने यहाँ से ये ऑब्जर्व किया किसी भी एलिमेंट के लिए, चाहे हम उसका इनवर्स देख रहे हो ग्रुप में या फिर हम देख रहे हो उसका सब ग्रुप में, इनवर्स उसका सेम ही होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग न करते हुए यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ पर समझ रहे होंगे कि अपने पास वो क्राइटेरिया क्या रहेगा किसी भी कॉम्प्लेक्स को हम कहते हैं एज ए सब ग्रुप। इसके ऊपर बेस्ड कुछ थ्योरम्स हैं, यहाँ पर फोर्थ थ्योरम को हम समझ रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।